हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आइए आपका वेलकम है अपने YouTube channel Bihari math for you में। जैसा कि मैं आपके सामने फिर से पूरी एनर्जी, विश्वास और ईमानदारी से अपने नेक्स्ट क्लास के उपस्थित हुआ हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि पिछले वाले क्लास में हम लोग जिस पार्ट को पढ़ रहे थे, जिस चैप्टर को पढ़ रहे थे, वह चैप्टर का नाम था मेरे भाई दो चर वाले रैखिक समीकरण युग में, ठीक है। उसके अंतर्गत हम लोगों ने देखा था कि आदित्य हल, एक हल और अनेक हल से रिलेटेड सारी चीज़ों को हम लोगों ने जान लिए थे। साथ ही साथ कुछ पार्ट आगे की ओर हम जब गए थे तो वहाँ पे एक नई चीज़ों का जानकारी मिला था, शायद आपको ही पता ही होगा। उसमें सारी चीज़ों को मैंने बताया था कि कैसे जो है, मतलब अगर इसी रिलेटेड अगर मैथ हो तो कैसे बनाया जाता है। दो चर वाले रैखिक समीकरण का और भी जो पार्ट था मैंने काफ़ी अच्छे वे में आपको समझाया था। और उसी दो चर वाले रैखिक समीकरण में एक पार्ट था जिसको कहते हैं प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि, यानी जिस तरह से इन दोनों चीज़ों का मैंने चर्चा कर दिया था, इस पर आधारित सारे सवाल को मैंने हल करा दिया था। आज हम लोग चलेंगे वही दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म पर आधारित प्रश्न रहेगा, लेकिन कुछ तरीका अलग रहेगा, कुछ पार्ट अलग रहेगा। आज उसी पार्ट पर हम चर्चा करने वाले हैं, उसी पार्ट को समझने वाले हैं कि कैसे वैसे पार्ट जब आ जाए, वैसा क्वेश्चन आ जाए आपके एग्जाम में या बुक में, तो आप कैसे डील करते हैं, ये चीज़ मेन होती है, ठीक है। तो चलिए, आप, मुझे उम्मीद है कि आप पूरे अच्छे ढंग से फिट होंगे, तैयार होंगे। यदि नहीं है तो प्लीज़ आप हो जाइए, 20-25 मिनट आप मेरे साथ बने रहें, या 20 या 25 मिनट मैं आपको कुछ एक अच्छा कंसेप्ट देने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे की ओर सफ़र करते हैं मेरे भाई। आइए मेरे साथ आप बने रहें। यदि मेरे साथ आप बने रहेंगे तो मैं आपको भी एक अच्छा बनाने का कोशिश करूंगा, मैथ के क्षेत्र में एक अच्छा आपको नॉलेज देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। यहाँ पर कहता है कि समीकरणों के निम्न युग्म को हल करो। समीकरणों के निम्न युग्म को, समीकरणों के निम्न युग्म को, युग्म को हल करो, ठीक है, हल करो। अब इसको हम लोग हल करने जा रहे हैं। इसमें आपका सबसे पहला पार्ट ये रहा मेरे भाई कि टू बटा एक्स है और प्लस थ्री बटा वाई है, थ्री बटा वाई है इज इक्वल टू तेरह है। अगला जो पार्ट है वो फाइव बटा एक्स है और माइनस जो है फोर बटा वाई है और is equal to minus two है, ठीक है। इसमें आपको बताना है कि x और y का वैल्यू क्या आएगा, ठीक है। यही समीकरण युग्म के सहायता से आपको क्या बताना है, x बराबर y बराबर भाट, यानी x और y का वैल्यू निकालना है। इसको हम लोग कैसे बनाते हैं, क्या इसका प्रोसेस होता है, उस चीज़ पर मैं चर्चा करता हूँ। भाई मेरे आपके सामने टू बटा एक्स प्लस थ्री बटा वाई इज इक्वल टू तेरह है और दूसरा इक्वेशन है फाइव बटा एक्स माइनस फोर बटा five y is equal to minus two है, ठीक है। तो यदि ऐसा इक्वेशन टर्म आ जाए तो हम लोग कैसे तरीका बनाने का है, कैसे नियम कहता है बनाने का, कैसे हम आंसर के पास जाते हैं, वो चीज़ को मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात को समझ रहे होंगे।
इसके लिए क्या अभी तक तो हम लोगों ने पढ़ा था कि x plus Y बराबर टू रहता था, टू एक्स प्लस जो है थ्री वाई बराबर क्या रहता है, सिक्स रहता था। तो ऐसे कंडीशन को हम लोग आसानी वे में समीकरण एक दो को किसी एक चर राशि को बैलेंस करते थे और अगला को निकाल लेते थे, ये आसान फॉर्म था। लेकिन अभी के रूप में क्या देख रहे हैं कि ये एक्स नीचे में है, वाई नीचे में, यहाँ पर एक्स नीचे में और वाई क्या है नीचे में। तो ऐसे कंडीशन को हम लोग कैसे आगे की ओर बढ़ते हैं, कैसे बनाते हैं, आइए समझते हैं। भाई मेरे यदि हम कह रहे हैं कि यहाँ पर पार्ट है टू बटा एक्स है, है ना, टू बटा एक्स है, इसको हम लिख सकते हैं टू मल्टीपल वन बटा एक्स लिख सकते हैं ना। यदि इतना से मल्टीपल करेंगे तो बात तो बराबर है, टू बटा एक्स से आगा। सिर्फ अरेंजमेंट हम इस रूप में कर सकते हैं, टू गुने वन बटा एक्स के रूप में कर सकते हैं। और यही जो रूप में कर सकते हैं, इतना बड़ा हम कुछ मान लेते हैं, मान लिया इतना बड़ा और पी मान लिया। उसी तरह से यदि थ्री बटा वाई है तो हम लिख सकते हैं थ्री गुने वन बटा वाई, और यहाँ पर क्या हो जाएगा कि वन बटा वाई बराबर हम क्या मान लें, क्यू मान लें। और इस कंडीशन में यदि हम चलते हैं तो ऐसा लगेगा कि मेरा सफ़र आसान है, आसानी वे में हम क्वेश्चन के पास पहुँच सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे वे में आपको आगे की ओर चलना है और ऐसी अंदाज में यदि आप बनाएंगे तो एक्स और वाई का आंसर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग क्या कर सकते हैं, आइए मेरे साथ बने रहें। हम क्या कर सकते हैं, बनाने जा रहे हैं, माना कि क्या किया, माना कि वन बटा एक्स बराबर पी माना, ठीक है, एवं और वन बटा वाई बराबर क्या माना मेरे भाई, क्यू माना, इतना मान लिया। तो इसलिए क्या है, अब प्रश्न जो दे रखा उसके हिसाब से अब ये चेंज हो जाएगा। क्या चेंज हो जाएगा, वन बटा एक्स है तो ये हो गया मेरे भाई कि टू पी हो जाएगा, ठीक है, अब प्लस थ्री क्यू हो जाएगा, is equal to तेरह हो गया। ये कैसे होगा आइए देखिए, टू बटा एक्स है इक्वेशन और प्लस जो है थ्री बटा वाई है, है ना, is equal to तेरह है। तो टू बटा को हम बताए थे वन बटा एक्स लिख सकते हैं और थ्री मल्टीपल वन बटा वाई लिख सकते हैं, लिख सकते हैं is equal to कितना हो गया, तेरह हो गया। अब ये वन बटा एक्स के लिए हमने क्या माना, पी माना, तो टू मल्टीपल पी हो गया और थ्री गुने वन बटा वाई के लिए हमने क्या माना, क्यू माना, तो ये क्यू हो गया, ये तेरह आ गया। तो पता ही चला two P plus three Q is equal to क्या है, तेरह। यही कंडीशन को मैंने यहाँ लिख दिया। अब मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। जब नहीं होना चाहिए तो अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। अब आगे के उसी तरह से हम इसी को भी अब यही मानेंगे, ऐसा ना कि अब इसको हम पी माना है तो अब आगे जो दूसरा इक्वेशन में हम मानने का तरीका बदल लेंगे, नहीं, क्योंकि ये भी वन बटा एक्स है, ये भी वन बटा, खाली बीच का साइन अलग हो जाएगा। तो ये हो जाएगा मेरे भाई फाइव पी हो जाएगा और माइनस फोर क्यू हो जाएगा, हो जाएगा ना, और माइनस टू। अब ये इक्वेशन क्या फर्स्ट है, इक्वेशन क्या है, ये सेकंड है, इतना टर्म है। तो आपको अब दिख रहा होगा कि काफ़ी आसानी रूप दिख गया, यानी सरल तरीके से अब आपको दिख लिया। जो टर्म में पहले आप चलते थे वही टर्म आपको चेहरा दिखता होगा यहाँ पर। जब यही चेहरा दिख रहा तो अब आप कुछ भी ना करना, आपको यहाँ पर क्या करो, एक पॉजिटिव एक निगेटिव है और दोनों इक्वल ना, एक थ्री में मल्टीपल है, इसमें फोर में, तो किसी तरह से एक चर राशि को हमें बैलेंस करना, यानी विलोपन विधि के पास जाना और विलोपन विधि वाला प्रोसेस को यूज करना। तो आसानी वे में हम कोई भी एक अज्ञात राशि को हम ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो इसको बैलेंस करते हैं, ये plus three Q minus four Q है, तो किसी तरह से इसको बैलेंस का रूल ये कहता है यदि इक्वेशन फर्स्ट में हम फोर से मल्टीपल कर दें और इक्वेशन सेकंड में हम तीन से मल्टीपल कर दें तो ये प्लस बारह क्यू हो जाएगा, माइनस बारह क्यू हो जाएगा, तो ये कट जाएगा। तो लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि समीकरण वन मल्टीपल फोर और यहाँ पर जोड़ देंगे तो आसानी रूप होगा, जोड़ सेकंड जो हो जाएगा मेरे भाई सेकंड मल्टीपल थ्री, ठीक है। तो ये करेंगे, जब चार से मल्टीपल करेंगे तो चार दूनी क्या हो गया, आठ पी हो गया, चार तिया बारह क्यू हो गया, हो गया ना, और तेरह चौके क्या हो गया, बावन हो गया, हो गया। उसी तरह से जब तीन से इसका मल्टीपल करेंगे तो पंद्रह पी हो गया, और ये हो गया प्लस मेरे भाई माइनस होगा, माइनस होगा ना, माइनस बारह क्यू हो गया, और ये हो गया तीन, ये दो में, तो यहाँ पर चार से कर रहे हैं, चार तिया बारह, चार पचे, यहाँ पर किससे कर रहे हैं हम, तीन से कर रहे हैं, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा इक्वेशन सेकंड, और माइनस बारह क्यू हो जाएगा, और यहाँ पर जो होगा कि तीन दूनी छः, माइनस छः हो गया, ठीक है। और वहाँ पर इस तरह से हो गया। अब ये कट जाएगा, जोड़ रहे हैं, और ये पंद्रह और आठ कितना हो गया मेरे भाई, तेईस हो गया, हो गया ना, और इधर हो गया आपका छियालीस हो गया, इतना हो गया, यानी तेईस पी इज इक्वल टू छियालीस, इसलिए पी बराबर हो गया तेईस दूनी छियालीस, पी बराबर टू आ गया, आ गया पी बराबर टू। अब हम क्या करेंगे, अब आगे चल के देखते हैं कि अब पी का मान, पी का मान हम क्या करें कि समीकरण किसी में भी रख लो, समीकरण मान लिया जाए, हम दो फर्स्ट में रखते हैं, फर्स्ट में रखने पर, फर्स्ट में तो फर्स्ट का समीकरण क्या दिख रहा है, two P plus three Q is equal to तेरह है, और पी का वैल्यू हमने दो निकाला है, तो टू मल्टीपल दो प्लस थ्री क्यू हो गया इज इक्वल टू तेरह हो गया, दो दूनी चार प्लस थ्री क्यू हो गया मेरे भाई तेरह हो गया, थ्री क्यू बराबर हो गया नौ हो गया, कि इसलिए क्यू बराबर हो गया तीन तिहाई नौ हो गया, यानी थ्री आया। तो अभी आप ऐसा ना समझें कि आप आंसर बना लिए, अभी आपको एक्स और वाई का वैल्यू निकालना। अभी तक तो हमने स्टेप को यहाँ तक सजाया, अब आगे स्टेप क्या कहता है कि एक्स और वाई, तो हम लोग क्या माने थे, इसलिए क्या माने थे हमने कि वन बटा एक्स बराबर माने हैं पी है, और पी का वैल्यू ऑलरेडी टू निकाले हैं, तो वन बटा एक्स बराबर टू हो गया, इसलिए एक्स बराबर जो हो जाएगा टू इधर आ जाएगा, हम कर सकते हैं इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स बराबर वन, तो एक्स बराबर क्या हो गया वन बटा टू हो गया ना। उसी चलते इसलिए फिर हो गया कि हम लोग क्या माने कि वन बटा वाई बराबर माने हैं क्यू माने हैं, तो क्यू का वैल्यू कितना आया थ्री आया, तो वन बटा वाई हो गया बराबर ये थ्री आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई थ्री वाई बराबर वन, इसलिए वाई बराबर हो गया मेरे भाई वन बटा थ्री आया। इस तरह से अब जो आंसर आया इसका मेन आंसर आया। अब जो जो पूछ रहा था क्वेश्चन, जो चर्चा कर रहा था एक्स और वाई का मान, हमने आसानी रूप से दे दिया। एक्स का वैल्यू वन बाई टू आया और वाई का वैल्यू कितना आया वन बाई थ्री आया। इस तरह से यह इक्वेशन का पहला क्वेश्चन हम लोगों ने काफ़ी आसानी वे में बना लिया, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। यह स्टेप सिर्फ आपको यही माइंड मेकअप करना है कि एक्स वाला को हम लोग पी मानते हैं और वाई वाला को क्यू मानते हैं, या ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि पी और क्यू ही मानते हैं, अल्फा बीटा भी मान सकते हैं, ए बी सी डी भी मान सकते, कुछ भी मान सकते हैं। मानने से क्या होता है, चीज़ों का अरेंजमेंट आसान हो जाता है और आंसर का आना भी आसान होता है, ठीक है। इस तरह से आपके सामने ये पहला क्वेश्चन आज के क्लास का पूरी तरह से एंड हुआ। अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं, उससे पहले इसका स्क्रीनशॉट राइट डाउन कर ले। अब देखिए, अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आ रहे हैं, आप मेरे साथ बने रहें। अब अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको हम लोग बनाने जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन, अब अगला क्वेश्चन है मेरे भाई, आगे चल के ये क्वेश्चन क्या दिख रहा है कि टू बटा रूट एक्स है, है ना, अब प्लस जो है थ्री बटा रूट वाई है, इतना है, इज इक्वल टू टू है। और आगे जो कह रहा है क्वेश्चन कि फोर बटा रूट एक्स है और फोर बटा रूट एक्स है और माइनस जो है नाइन बटा रूट वाई है इज इक्वल टू है माइनस वन है, इतना है, है ना। तो इसको बताना है, ये इक्वेशन फर्स्ट है, ये इक्वेशन सेकंड है। तो हम लोग बनाने जा रहे हैं तो रूल वही प्रोसेस करेंगे। अब आपके सामने जो है रूट में एक्स आ गया, रूट में वाई आ गया, रूट में एक्स आ गया, रूट में वाई आ गया। तो अभी तो आपके सामने कि था कि टू बटा एक्स था, तो इसके लिए हम लोग क्या मानते थे कि वन बटा एक्स, तो उसी तरह से टू मल्टीपल वन बटा रूट एक्स लिख सकते हैं ना, और यही वन बटा रूट एक्स को आप पी मान लो। तो हम कह सकते हैं माना कि, क्या माना, माना कि मेरे भाई, माना कि वन बटा रूट एक्स बराबर क्या हो, पी है, एवं जो है क्या आगे चल के है वन बटा रूट वाई बराबर क्या माना, क्यू है, इतना मान लिया। तो ये हो जाएगा टू पी हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा three Q is equal to two हो गया। उसी तरह से इक्वेशन सेकंड हो जाएगा मेरे भाई फोर पी हो जाएगा और माइनस नौ क्यू हो जाएगा is equal to minus one. अब इक्वेशन फर्स्ट हो गया, इक्वेशन सेकंड हो गया, इतना तो आप कर लेंगे आसानी वे में। जब इतना कर लें तो आगे भी सफ़र आसान है। बीच में ये साइन इक्वेशन का फर्स्ट इक्वेशन का बीच का साइन पॉजिटिव, यहाँ निगेटिव, तो पता ही चलेगा सिर्फ इक्वेशन को जोड़ने वाला मामला है। यदि इक्वेशन को जोड़ोगे तो बीच वाला जो है कट जाएगा, और कटने के लिए भी किसी भी एक इक्वेशन को बैलेंस करना पड़ेगा, बराबर करना पड़ेगा। तो पता ही चला यदि इक्वेशन फर्स्ट को हम क्या करें, यदि हम इक्वेशन फर्स्ट को तीन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये नौ के बराबर हो जाएगा। तो लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, समीकरण फर्स्ट मल्टीपल थ्री और ऐड सेकंड मल्टीपल वन, कुछ ना तो वन। अब ये तीन दूनी छः पी हो गया और प्लस जो होता है नौ क्यू हो गया और बराबर तीन दूनी छः हो गया। उसी तरह से ये फोर पी हो गया, इसको छेड़छाड़ नहीं करेंगे, वन से तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और ये नाइन क्यू हो गया is equal to minus one हो गया, यहाँ कर दे, यहाँ से यहाँ कट गया, छः चार दस पी हो गया और ये हो गया मेरे भाई फाइव हो गया, तो पी बराबर हो गया फाइव बटा टेन हो गया बराबर वन बटा टू, इतना आ गया। अब हम लोग क्या करते हैं आगे चल के, अब पी का मान, पी का मान, पी का मान समीकरण फर्स्ट में रखते हैं।
समीकरण फर्स्ट में रखने पर P का मान समीकरण कहाँ रखेंगे, फर्स्ट में रखेंगे। अब P का मान को समीकरण फर्स्ट का चेहरा को तलाश करेंगे कि इसका चेहरा कैसा है, तो पता ही चला कि इसका चेहरा है कि टू पी है और प्लस थ्री क्यू है इज इक्वल टू टू है। अब P का मान कितना आया मेरे भाई, वन बाई टू, तो two multiple one by two plus three Q आया is equal to two, two से टू खत्म, वन प्लस थ्री क्यू बराबर कितना आया, टू आया। थ्री क्यू बराबर जो हो गया टू माइनस वन बराबर वन आया, इसलिए क्यू बराबर कितना आ गया, वन बटा थ्री आ गया ना। जब क्यू बराबर वन बटा थ्री, अतः हम कर सकते हैं, अतः क्या है देख रहे हैं कि वन बटा रूट एक्स बराबर जो है हमने पी माना और पी का मान कितना है वन बाई टू, वन बटा root x is equal to one बटा टू हो गया। अब रूट एक्स बराबर टू हो गया, इसलिए एक्स बराबर क्या होगा, दो का स्क्वायर हो जाएगा, रूट ही से स्क्वायर होगा बराबर चार आएगा। उसी चलते अब वन बटा रूट वाई के लिए हमने क्या माना है, क्यू माना, तो वन बटा रूट वाई कर देंगे मेरे भाई, और क्यू का वैल्यू कितना है वन बटा थ्री आया, आया ना, क्यू का वैल्यू कितना है वन बटा थ्री, सॉरी यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक मिनट, यहाँ पर रूट एक्स बराबर जो है हम लोगों ने वन बाई टू माना है, माना है ना, यहाँ पर एक मिनट रुक जाओ, वन बटा रूट टू है तो यहाँ पर रूट एक्स बराबर जो हो गया टू हो गया, इसलिए एक्स बराबर क्या हो गया दो का स्क्वायर चार हो गया, ठीक है, ये सही था। अब यहाँ पर वन बटा रूट वाई बराबर हम लोगों ने क्यू माना है, और वन बटा रूट वाई और क्यू का वैल्यू जो कितना वन बटा थ्री है, तो इसलिए रूट वाई बराबर क्या हो गया थ्री आ गया, इसलिए वाई बराबर जो होगा तीन का स्क्वायर हो जाएगा यानी नौ आ जाएगा। तो इससे पता ही चला कि एक्स का मान चार आया, वाई का मान कितना आया नौ आया। काफ़ी आसानी वे में ऐसा क्वेश्चन भी समीकरण युग्म का हल करना आसान है, कहीं पर कोई भी ऐसे क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, सिर्फ आपको तरीका याद रहना चाहिए, मेथड याद रहना चाहिए। यदि मेथड और तरीका याद है तो आप आसानी वे में ऐसे क्वेश्चन को भी चित कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग इसे हटाते हैं, अब अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। आइए मेरे साथ आप बने रहें, आप अच्छे वे में इसका जो है राइट डाउन कर लें। अब हम लोग अगला क्वेश्चन क्या कहता है उसको हम लोग देखने वाले हैं, उसको ध्यान करने वाले हैं। आइए मेरे साथ आप बने रहें। अगला क्वेश्चन है मेरे भाई, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये भी है आज के क्लास का। अगला क्वेश्चन है कि सेवन एक्स है और माइनस टू वाई है, ठीक है, अब बटा में है x multi x into y है और बराबर फाइव है। फिर आगे कहता है कि एट एक्स है और प्लस सेवन वाई है और बटा जो है एक्स वाई है इज इक्वल टू कितना पंद्रह है। इसमें आपको वैल्यू पूछ रहा है कि यही समीकरण युग्म का हल करें, एक्स और वाई का वैल्यू ज्ञात करें। अभी तक कुछ आपको आप पार्ट में थोड़ा सा चेंजिंग मिला होगा, बहुत चेंजिंग मिला होगा, थोड़ा नहीं बहुत चेंज है। अब कुछ झमेला ही अलग दिख रहा होगा, यहाँ यहाँ पर मामले ही कुछ अलग है, तो उसके लिए भी आपको घबराना नहीं है, ना ही हड़बड़ाना है, धैर्य रखना है, संयम रखना है और आसानी वे में माइंड का कंसेप्ट यूज करते हुए आगे की ओर चलना है, ठीक है। यहाँ पर देखो मेरे भाई, इस वे में अब इसको हल करना, तो याद रहे कि यदि किसी संग ये पूरे पर बटा है, पूरे पर बटा का मतलब इसका भी बटा होगा, इसका भी बटा होगा, तो यदि हम हल करने जा रहे हैं तो इस रूप में इसको लिख सकते हैं सेवन एक्स एक्स बटा इंटू एक्स वाई और माइनस टू वाई हो गया और इंटू एक्स वाई, इस रूप में कर सकते, इज इक्वल टू कितना हो गया, फाइव हो गया। ऐसा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, क्योंकि इसी का ही रूप हुआ होगा। एक्स वाई का एलसीएम लेंगे, एक्स वाई आ जाएगा, seven x minus two y आएगा, इस रूप में आ जाएगा। तो हम ऐसे को ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे को ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जब ना होगा तो एक्स से एक्स कट गया, यानी यहाँ पर दिखा आपको सेवन बटा वाई और यहाँ पर वाई से वाई कट गया, माइनस टू बटा क्या हो गया, एक्स हो गया, इज इक्वल टू कितना आ गया, फाइव आ गया, इतना आ गया ना। उसी तरह से हम जब इतना स्टेप कर लिए तो उसी तरह से एट एक्स बटा एक्स वाई हो जाएगा, इक्वेशन सेकंड भी वही टर्म होगा, और सेवन वाई बटा इन एक्स वाई हो जाएगा इज इक्वल टू कितना आ गया, पंद्रह। वाई से वाई खत्म, एक्स से एक्स खत्म, एट बटा वाई आ गया और प्लस सेवन बटा एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया, पंद्रह आ गया। इस तरह से ये भी हो गया। अब आपको दिखता होगा कि पहले वाला जो फॉर्म बना रखे थे वही फॉर्म में फॉर्म में ये चेंज हो गया, वही फॉर्म जैसा अब झलक देखने को मिल रहा है। जब वैसा झलक है तो हम कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं मेरे भाई कि, कि मान लेते हैं, यहाँ पर क्या करते हैं, माना कि क्या कहते हैं, माना कि वन बटा वाई बराबर हमने मान लेते हैं, चलो कुछ भी मान लो, पी मान लिया, और वन बटा एक्स बराबर क्या मान लिया, क्यू मान लिया। तो ऐसे कंडीशन में अब क्या होगा, अब ये लेवल थोड़ा सा चेंज होगा, सेवन पी हो जाएगा ये और माइनस टू क्यू हो गया, इज इक्वल टू कितना हो गया, फाइव हो गया। उसी तरह से जब यहाँ इसको मानेंगे तो ये हो जाएगा आठ पी हो जाएगा और प्लस जो है सेवन क्यू हो जाएगा इज इक्वल टू कितना हो गया, पंद्रह। ये इक्वेशन सेकंड हो गया और ये इक्वेशन कितना हो गया, फर्स्ट हो गया। अब यहाँ पर देख रहे हैं ये टू माइनस में टू क्यू हो प्लस में सेवन क्यू हो, किसी तरह से दोनों को बैलेंस करना। दोनों को बैलेंस करने के लिए क्या हो, बीच वाला पार्ट को बराबर लाना है तो इसमें सात से गुना कर दो, इसमें दो से। तो उसके लिए प्रोसेस कहता है कि समीकरण जो है फर्स्ट में हम किससे मल्टीपल कर रहे हैं, सात से, और जोड़ रहे हैं, और समीकरण दो में किससे कर रहे हैं, दो से, ठीक है, इतना कर देंगे। तो जब दो से करेंगे तो ये सात सात उनचास पी हो जाएगा, हो जाएगा ना, और सात दूनी चौदह क्यू हो जाएगा, हो जाएगा, और सात पचे पैंतीस हो गया, हो गया। अब इसमें दो से कर रहे हैं तो आठ दूनी सोलह पी हो गया, अब प्लस जो हो गया सात दूनी चौदह क्यू हो गया इज इक्वल टू पंद्रह सत्ते कितना होता है, एक सौ पाँच होता, पंद्रह छः के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, इतना आप कर लें। अब देखो यहाँ पर से क्या ये कट गया, सोलह उनचास नौ छः पंद्रह के पाँच हाथ पर एक और दो छः पैंसठ पी हो गया, हो गया ना। उसी तरह पाँच पाँच दस के हाथ पर एक हो गया और एक सौ ये हो गया, और दस तीन तेरह एक क्या हो गया चौदह हो गया, पैंतीस एक सौ पाँच एक सौ चालीस हो गया, हो गया, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो कि पैंतीस हो गया, यहाँ पर एक मिनट से आठ पी प्लस सेवन क्यू, ये में सात से गुंदा पंद्रह सत पंद्रह छः के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, और यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर सात से सात पचे पैंतीस, पाँच पाँच दस के दस तीन तेरह एक चौदह, तो पी बराबर हो गया एक सौ चालीस बटा कितना हो गया पैंसठ हो गया, पाँच इसमें हो गया है कितना बार, पाँच दूनी दस हो गया और पनी अट्ठी चालीस हो गया, पाँच दूनी दस, चार पनी अट्ठी चालीस, पाँच तेरह इतना, यानी ये बचा अट्ठाईस बटा तेरह बचा, ठीक है। अब थोड़ा सा कहीं कैलकुलेशन में तो कोई ऐसी कमी ना रह गई है, ये पूरा पूरा नहीं कट पा रहा है, पूरा पूरा नहीं। क्वेश्चन भी देख लेते हैं एक बार, मिला लेते हैं सही चल रहे हैं या गलत चल रहे हैं। बिल्कुल सही, आठ एक्स प्लस सेवन वाई है, आठ एक्स बटा एक्स वाई है, ठीक है, seven x minus two y बटा एक्स वाई, इतना ठीक है। यहाँ तक तो सफ़र काफ़ी आसानी वे में आता है। सेवन बटा वाई माइनस टू बटा एक्स, तो ये हो गया seven P minus two Q, two Q हो गया, ये आठ P plus seven Q is equal to कितना हो गया मेरे भाई पंद्रह। इसमें आपको दो से गुना सात से सात सत्ते उनचास, सात दूनी चौदह, सात पचे पैंतीस, आ इसमें हो गया आपको दो आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह और सात दूनी चौदह, अब यहाँ पर पंद्रह दूनी तीस, सॉरी यहाँ पर पंद्रह दूनी तीस होगा, यही पकड़ना था, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मिस्टेक यहाँ पर हुआ था, पंद्रह दूनी जब तीस हो गया तो ये आपको आ गया पैंसठ पी आ गया, आ गया ना, और यहाँ पर हो जाएगा पैंसठ हो जाएगा, हो गया पाँच और तीन तीन छः, इसलिए पी बराबर हो जाएगा वन हो जाएगा, ये पैंसठ से पैंसठ खत्म। अब हम क्या करते हैं कि पी का मान, अब पी का मान समीकरण फर्स्ट में रखना है, पी का मान समीकरण फर्स्ट में रखो, समीकरण कहाँ रखो, फर्स्ट में। अब p का मान को हम समीकरण फर्स्ट में रखते हैं तो हमें क्या निकले, किसकी प्राप्ति होगी, q की। तो p का मान समीकरण फर्स्ट कौन सा है, तो सेवन पी है आपके सामने और माइनस टू क्यू है इज इक्वल टू फाइव है। अब p का वैल्यू जो आया वन आया, तो यानी seven multiple one minus two Q is equal to five हो जाएगा, माइनस टू क्यू बराबर फाइव माइनस सेवन हो जाएगा, तो माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू क्यू, माइनस से माइनस खत्म, टू से टू खत्म, क्यू का वैल्यू वन आया। अब जब वन आया तो हम कह सकते हैं कि अतः हम लोग जो माने थे, क्या माने थे, वन बटा वाई बराबर जो माने थे वो p माने थे, यानी p माने थे, वन बटा वाई बराबर वन, तो इसलिए y बराबर भी वन। उसके बाद वन बटा एक्स बराबर माने थे क्या मेरे भाई, q माने थे, तो वन बटा एक्स q का मान कितना है वन, वन बटा एक्स बराबर वन, इसलिए एक्स बराबर क्या आएगा, वन आएगा। इस तरह से एक्स और वाई का वैल्यू जो आया वन आया। काफ़ी आसानी वे में ऐसे मेथड को भी हमने बना दिया, कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा आपको मेरे उम्मीद से। थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक था, हम इक्वेशन में ये सेवन से मल्टीप्लाई कर देते थे, यहाँ पर जो हो रहा था वो जो वो जो कर रहे थे गलती कर रहे, क्योंकि दो सौ होगा, दो सौ होगा तब ये चौदह प्लस और माइनस के रूप में आएगा, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक कंसेप्ट को आप समझ गए होंगे, कहीं पर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं होना चाहिए। अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। अगले पैड इससे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलिए इसे अब हटा रहे हैं। अब अगले क्वेश्चन को हम लोग देखने जा रहे हैं भाई। अगला क्वेश्चन फिर काफ़ी अच्छा वेव का क्वेश्चन है, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। वैसे क्वेश्चन को भी मैं आपके सामने बनाने जा रहा हूँ, वह क्वेश्चन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आइए हम वैसे क्वेश्चन को भी समझते हैं, वैसे क्वेश्चन को हम कैसे डील करेंगे।
आपके सामने क्वेश्चन है भाई मेरे कि फाइव बटा एक्स माइनस वन है और यहाँ पर प्लस है वन बटा वाई माइनस टू है है ना, और ये इस तरह से दो है। अगला जो टर्म है वो दे रखा है कि सिक्स बटा एक्स माइनस वन है और माइनस जो है थ्री बटा वाई माइनस क्या है टू है, इज इक्वल टू कितना वन है। ये इस वे में मिला, ठीक है। ये क्वेश्चन का पैटर्न है। ये इक्वेशन फर्स्ट वाला रूल दिया हुआ है इक्वेशन सेकंड को, तो हमें आपको इसको चेंज करना है, एक सरल तरीके में इसको लाना है, एक सिंप्लीफिकेशन इसको आसानी वे में लाना है ताकि हम कैलकुलेशन मेथड को इस इक्वेशन को आसान बना सकें। अब यहाँ पर अभी तक तो हम लोगों ने देखा था कि वन बटा एक्स रहता था, वन बटा रूट एक्स रहता था, ये इस तरह का रहता था, एक्स वाई रहता था, लेकिन अब कुछ चेंज हो गया। तो याद रहे मेरे भाई, जो पहला इक्वेशन का नीचे का पद होगा वही सेकंड इक्वेशन का भी फर्स्ट टर्म नीचे का यही हो, हर होगा, और सेकंड इक्वेशन का जो पहला इक्वेशन का जो सेकंड पद होगा उसका जो हर होगा, उसी तरह से दूसरा इक्वेशन का सेकंड पद होगा उसका हर भी वही होगा। तभी हम लोग को मानना आसान होता है, ऐसा आप नहीं समझो। जिस तरह से आप देखते थे कि वन बटा एक्स इसमें भी रहता था, इसमें भी रहता था, इसमें भी रहता था वन बटा एक्स, इसमें वन बटा वाई, इसमें भी वन बटा वाई, तो अब मान रहे थे, ऐसा नहीं कि काहे मान रहे थे, क्योंकि दोनों इक्वेशन का फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म का जो हर हर था, डिनोमिनेटर था, इक्वल था, इसलिए मानना आसान होता था, मेथड भी आसान होता था। तो ऐसे वे में हम क्या कर सकते हैं कि मान लेते हैं, माना कि मेरे भाई उसी वे में माना कि वन बटा एक्स माइनस वन बराबर हम पी मान लिया, ठीक है, और आगे चल के क्या होगा कि वन बटा वाई माइनस टू बराबर क्या मान लिया, क्यू मान लिया। इतना कर सकते हैं, क्योंकि रीजन है कि वन बटा एक्स माइनस वन अगर लिख सकते हैं तो हम फाइव बटा वन बटा ये इस, इस रूप में इसको मान सकते हैं, काफ़ी आसानी वे में ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। तो जब मान लिया तो हम आगे चल के इसका भी इक्वेशन बनेगा कि फाइव पी हो जाएगा और ये हो जाएगा वन बटा वाई माइनस टू के जगह पर क्यू हो जाएगा, इज इक्वल टू टू होगा, होगा ना। उसी तरह से इक्वेशन बनेगा, ये हो जाएगा सिक्स पी हो जाएगा और माइनस जो हो जाएगा थ्री क्यू हो जाएगा, अब इक्वेशन वन हो जाएगा, इतना हो जाएगा। अब इक्वेशन नंबर सेकंड आप फर्स्ट देखो, इक्वेशन सेकंड देखो, इसमें कुछ देखो आप, एक पॉजिटिव बीच का साइन है, एक निगेटिव है, तो उसके कंडीशन में क्या कहता है आपको शायद मालूम ही होगा कि जब पॉजिटिव और निगेटिव साइन रहे तो उसके रिस्पेक्ट में हम लोग क्या कहते हैं, किसी भी एक चर राशि को बैलेंस करने की कोशिश करते हैं और वहां से उसके एक, एक अज्ञात राशि को ज्ञात किया जाता है। तो इसमें देख रहे हैं थ्री माइनस थ्री क्यू इसमें अकेला है तो इसमें तीन से गुना कर रहे हो, तो उसके लिए क्या करते हैं हम लोग समीकरण फर्स्ट मल्टीपल थ्री और ऐड जो होता है सेकंड मल्टीपल वन, तो यहाँ थ्री से करेंगे तो पाँच या पंद्रह पी और ये थ्री क्यू इज छः हो गया और ये हो गया सिक्स पी, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, माइनस थ्री क्यू और ये हो गया वन हो गया। इतना करने यहाँ से यहाँ करता हूँ, पंद्रह छः कितना हो गया इक्कीस पी बराबर सेवन आ गया, तो पी बराबर सात बटा कितना हो गया मेरे भाई इक्कीस आ गया, वन बटा थ्री आ गया, आ गया ना। अब हम लोग क्या करते हैं कि पी का मान, पी का मान समीकरण फर्स्ट में रखते हैं, समीकरण फर्स्ट में पी का मान समीकरण फर्स्ट क्या है उसका एक बार चेहरा तलाश कर लो, तो फाइव पी है और plus Q is equal to two है तो फाइव हो और यहाँ पर वन बटा थ्री प्लस क्यू है यहाँ पर क्यू है, ठीक है, ये टू हो गया। तो हम लोग कह सकते हैं कि क्यू बराबर हो गया कि टू माइनस फाइव बटा थ्री हो गया, ये एलसीएम ले लेंगे तो थ्री हो गया, तीन दूनी छः, ये फाइव हो गया, ये आ गया वन बटा थ्री क्यू का मान। अतः अब आगे चल के प्रोसेस क्या कहेगा, अतः अब जो माने हैं आप कि वन बटा एक्स माइनस वन बराबर हमने क्या माना, पी माना। अब पी का वैल्यू वन बटा थ्री आया तो वन बटा x minus one is is equal to P का वैल्यू पुट कर देंगे, क्या पुट करेंगे, वन बटा थ्री, वन बटा थ्री, थ्री हो गया, एक्स माइनस एक्स माइनस क्या हो गया, वन हो गया, वन हो गया, थ्री प्लस वन हो गया बराबर एक्स हो गया, तो एक्स बराबर कितना आ गया, चार आ गया। उसी तरह से आता आगे की ओर चलेंगे, आता आगे की ओर क्या, वन बटा y minus two is equal to क्या माना हम लोग, क्यू, और क्यू का वैल्यू वन बटा थ्री आया, वन बटा y minus two is equal to one बटा थ्री, तो वाई माइनस टू बराबर थ्री, तो वाई बराबर क्या हो गया, टू प्लस थ्री बराबर फाइव। इस तरह से आपके सामने एक्स और वाई का वैल्यू काफ़ी आसानी वे में ज्ञात कर लिया, कहीं पर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आया। एक्स का मान चार आया और वाई का मान जो आया वो पाँच आया। यह क्वेश्चन काफ़ी अच्छा लेवल का क्वेश्चन था, ऐसी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं। इस वे में आपको रहे तो ऐसे वे में आपको मान लेना, और मानते हुए पी या क्यू के सहायता से आगे की ओर हम लोग वैल्यू पुट करते हुए हम एक्स और वाई का मान आसानी वे में ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसे भी आप हटा देते हैं, आप अच्छे वे में इसे राइट डाउन कर लें, उम्मीद है कि कर लिए होंगे। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन के पास आते हैं। आज के क्लास का समझिए कि समीकरण इक्वेशन वाला जो ये मेथड है, सिंपल वाला बात है, कैलकुलेशन का जो खेल है, ये पूरी तरह से खत्म मैं कर दे रहा हूँ, एंड कर दे रहा हूँ, कोई भी चीज़ मैं नहीं छोड़ रहा हूँ। आगे ये क्वेश्चन कह रहा है मेरे भाई कि दस बटा एक्स प्लस क्या वाई है, अब बटा जो है टू बटा एक्स माइनस वाई है, है ना, और इज इक्वल टू कितना फोर है, और आगे इसका दिए हुए पंद्रह बटा एक्स प्लस वाई है, पंद्रह बटा एक्स प्लस वाई है, और माइनस जो है फाइव बटा एक्स माइनस वाई है, है ना, और बराबर जो है माइनस टू है। ये क्वेश्चन है। अब इसको कैसे बनाएंगे, वही पहलू पर अपनाएंगे, वही तरीका अपनाएंगे, कोई भी मेथड को चेंज नहीं करेंगे, वही तरीका से अपनाएंगे, आसानी से आंसर पास पहुंच जाएंगे। यहाँ पर दस है और यहाँ पर आपको पंद्रह है, ये फाइव है, एक्स माइनस वन। तो मेथड ये कहता है कि मान लेते हैं हम लोग क्या करते हैं, माना कि क्या माना कि वन बटा x plus y is equal to P माना, आगे चल के माना वन बटा x minus y is equal to Q माना। आप देखेंगे इसमें एक्स प्लस वाई, इसमें एक्स प्लस वाई, इसमें एक्स माइनस वाई, एक्स वाई, दोनों के लिए सेम है, ठीक है। अब ये कर लें तो यहाँ पर हो जाएगा दस पी मेरे भाई प्लस टू क्यू मेरे भाई, ये फोर हो जाएगा, हो जाएगा ना। इक्वेशन सेकंड के पास तलाश करते हैं तो ये हो गया पंद्रह पी हो गया और माइनस जो हो गया फाइव क्यू हो गया इज इक्वल टू कितना हो गया माइनस टू हो गया। अब ये पॉजिटिव या निगेटिव किसी भी एक चर राशि को इक्वल वे में करना है, तो इसमें हो गया पाँच से गुना कर दो, इसमें दो से, तो हम कह सकते हैं कि समीकरण फर्स्ट मल्टीप्लाई फाइव और जोड़ हो गया समीकरण दो मल्टीप्लाई जो हो गया दो हो गया, तो द, इसमें प-, दस पच्चे पचास पी हो गया अब पाँच दूनी दस क्यू हो गया इज इक्वल टू पाँच से करें पाँच चौके बीस हो गया, इसमें दो से पंद्रह दूनी तीस पी हो गया, अब पाँच दूनी दस कितना हो गया, क्यू हो गया, हो गया ना, और ये दो दूनी चार हो गया। अब ये क्या होगा, कट जाएगा, पचास से तीस कितना हो जाएगा पता ही चलेगा आपका, अस्सी आंसर अस्सी होगा, अस्सी और ये हो जाएगा आपका सोलह हो जाएगा ना, सोलह पच्चीस क्या हो गया अस्सी, फाइव पी बराबर है क्या वन आ गया, पी बराबर वन बटा फाइव है ना। अब हम लोग क्या करते हैं, पी का मान, पी का मान इक्वेशन फर्स्ट में रखने पर, पी का मान समीकरण फर्स्ट में, ठीक है, समीकरण फर्स्ट में। अब समीकरण फर्स्ट क्या है कि दस पी है अब प्लस टू क्यू है इज इक्वल टू फोर है, पी का वैल्यू कितना निकालें वन बटा फाइव, पी गुने वन बटा फाइव करें प्लस टू क्यू करें इतना बराबर फोर हो गया, पाँच दूनी कितना हो गया दस, two plus two Q is equal to four हो गया, टू क्यू बराबर टू हो गया, इसलिए क्यू बराबर वन हो गया, इतना हो गया। अतः प्रोसेस क्या कहता है, अतः आगे की ओर हम अब एक्स और वाई करना, क्योंकि यहाँ तक ला के छोड़ नहीं देना। अतः अतः हम क्या करें कि वन बटा x plus y is equal to P है, तो वन बटा x plus y is equal to कितना आ गया, पी का वैल्यू कितना दे रखा है वन बटा फाइव है, तो हम कर सकते हैं कि एक्स प्लस वाई बराबर क्या आया फाइव आया। अब यहाँ पर थोड़ा सा टेंशन हो गया, अभी तक तो एक अननोन वैल्यू था, अभी ये फिर एक्स प्लस वाई के रूप में फाइव आ गया, तो आपको घबराना नहीं है। अभी तक समीकरण एक और दो माना, इसको आप थर्ड मान लो, ठीक है, थर्ड मान लो, आप टेंशन नहीं लो, ऐसा प्रोसेस आएगा तो हड़बड़ाना नहीं है। अब उसके बाद दूसरा टर्म को फिर क्या करेंगे, फिर पुनः अतः पुनः अतः क्या करेंगे कि वन बटा हम लोग क्या करेंगे, वन बटा x minus y is equal to Q माना, तो वन बटा एक्स माइनस वाई, अब क्यू का वैल्यू कितना आया वन आया, तो एक्स माइनस वाई बराबर क्या आ गया वन, इसको इक्वेशन फोर मान लो, इतना तो कर लेंगे आप। अब ये पॉजिटिव बीच में ये नेगेटिव जोड़ दो, जब जोड़ोगे तो आसानी होगा। समीकरण फर्स्ट प्लस सेकंड से, सेकंड से जोड़ेंगे मेरे भाई तो x प्लस वाई बराबर फाइव होगा और एक्स माइनस वाई बराबर वन होगा, ये कट जाएगा, टू एक्स बराबर छः आ जाएगा, एक्स बराबर थ्री आएगा। अब क्या करेंगे कि एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण थर्ड में रखने पर, एक्स का मान किसमें रखेंगे समीकरण थर्ड में, थर्ड में रखेंगे। समीकरण थर्ड क्या है तो एक्स प्लस वाई है इज इक्वल टू फाइव है, तो एक्स का मान कितना आया है थ्री आया है, अब प्लस वाई है बराबर फाइव है, तो वाई का मान टू आ जाएगा, आ जाएगा नहीं। इस तरह से आपके क्लास का आज जो लास्ट क्वेश्चन था काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, मैंने वैसे क्वेश्चन को भी एंड कर दिया। याद रहे मेरे भाई, इस समीकरण के निम्न युग्म को हल का प्रोसेस जो है यही लेवल रहेगा और यही एंड लेवल रहेगा। इस तरह से मैंने आज के क्लास में पूरी तरह से एंड कर दिया। आपकी बुक में ऐसा क्वेश्चन मिलेगा, आप उसे और अच्छे ढंग से प्रैक्टिस कर लें। जो मानने का तरीका मैंने जो वे चुना है, वो जो रास्ता चुना है, जो वे चुना है और जो कंसेप्ट रखा है वही कंसेप्ट पर आपको भी चलना है। किसी तरह का कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं होना चाहिए। फिर हम लोग कल मिलेंगे। आज के क्लास का ये टॉपिक एंड हुआ, कल भी मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, नए नए पैटर्न के साथ और नए जो है पार्ट के साथ। आप तब तक के लिए पूरे अच्छे ढंग से ईमानदारी और वफादारी से अपने काम को करते रहें, पढ़ाई को आगे की ओर बढ़ाते रहें। और इसी तरह से मैं चुनिंदा चुनिंदा क्वेश्चन को आपके सामने रखूंगा जो आपके लिए फायदेमंद हो। ठीक है, आज के क्लास के लिए बाय, फिर हम लोग कल मिलेंगे।